ओम शांति। आज 27 नवंबर 2023 है। नष्टो मोहा स्मृति लब्धा। बाबा ये पाठ हमें अंतिम पेपर के लिए पढ़ाते हैं। आज का Slogan हमें बताने जा रहा है संपूर्ण नष्टो मोहा के बारे में। क्या है संपूर्ण नष्टो मोहा? आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। संपूर्ण नष्टो मोहा वह है जो मेरेपन के अधिकार का भी त्याग कर दे। जैसे बाबा ने पहला पाठ पढ़ाया आत्मा का, ऐसे ही अंतिम जो पेपर है उसका प्रश्न ही यही है, नष्टो मोहा स्मृति लब्धा। बाबा ने प्रश्न भी आउट कर दिया है ताकि बच्चे इस अंतिम पेपर में पास विद ऑनर्स बन जाए। तो नष्टो मोहा स्मृति लब्धा ये तो है ही, लेकिन आज कहाँ है संपूर्ण नष्टो मोहा। संपूर्ण नष्टो मोहा अर्थात माया के सूक्ष्म सूक्ष्म रूप ही क्यों ना हो, माया के रॉयल रूप ही क्यों ना हो, उन सूक्ष्म और रॉयल रूप के प्रति भी मन का वृत्ति का रग ना जाए, इसको कहा जाता है संपूर्ण नष्टो मोहा। जब हम ऐसे संपूर्ण नष्टो मोहा अभी से ही बनने का अभ्यास करेंगे तो अंतिम पेपर जो बाबा कहते हैं अचानक आएगा, तो अचानक में हम एवर रेडी बन सकेंगे। हम अपने मन को तुरंत सभी बातों से हटा करके बाबा के प्यारे बनेंगे, अर्थात नष्टो मोहा बन करके बाबा की स्मृति में टिक जाएंगे। यही है अंतिम पेपर में पास विद ऑनर्स बनना। तो संपूर्ण नष्टो मोहा बनने के लिए क्या हमें करने की आवश्यकता है, कौन सी चीज़ पर हमें फुल अटेंशन देने की आवश्यकता है? संपूर्ण नष्टो मोहा के लिए Slogan में ही इशारा दिया है, वो है मेरेपन के अधिकारी को त्यागना। मोह का जो बीज है, मोह का जो फाउंडेशन है, वो है मेरेपन। मेरेपन का अधिकार वो भाव है जिस भाव में रहते हैं तो छोटी सी छोटी चीज़ जो वैल्यूलेस है हमारे लाइफ में, लेकिन वो हमारे जीवन का अंग है, तो उस वैल्यूलेस चीज़ों पर भी हमारी रग जाएगी, हमारा ध्यान जाएगा। चाहते हुए भी उस चीज़ से हम अपने मन को, बुद्धि को, वृत्ति को हटा नहीं पाएंगे। ये है मेरेपन के अधिकार के भाव की शक्ति।
इसीलिए बाबा कहते हैं किसी भी इस दुनियावी चीज़ को मेरा मत कहो, क्योंकि मेरी तो है ही नहीं। मैं अकेले आई थी, अकेले ही जाना है। तो कोई भी स्थूल चीज़, हद की चीज़ मेरी हो ही नहीं सकती। अगर मेरी है तो मेरी विश, मेरी गुण है, मेरी जो निजी गुण है आत्मा की, मेरी जो स्वमान है, मेरी जो स्वराज्य अधिकारीपन के भाव है, वही मेरे हैं। मेरा बाबा है, मेरा घर है, मेरी, मेरा वर्षा है। तो जो मेरी है उसको परिवर्तन करना है, मेरे पन को परिवर्तन करना है। मेरे पन की अधिकारी शक्तिशाली है तो उस मेरेपन को परिवर्तन करेंगे तो शक्ति परिवर्तन हो जाएगी। अर्थात स्थूल चीज़ों को मेरा कहने के बजाय जो अपनी निजी धरोहर है उसे मेरा मान ले, बाबा को मेरा मान ले, तो उस मेरेपन के अधिकारी की शक्ति स्वराज्य अधिकारी दिलाने वाली होंगी। और इसी स्वराज्य अधिकारी पन से नष्टो मोहा, संपूर्ण नष्टो मोहा की जो शक्ति है मेरे अंदर आएगी और अंतिम पेपर में पास विद ऑनर्स बन जाएंगे। तो आइए हम सारा दिन ये चेक करें कौन-कौन सी चीज़ों को, किन-किन लोगों को हम अपना मानते हैं, मेरा अंदर से कहते हैं, उस चीज़ को आज परिवर्तन करके बाबा को, ज्ञान को, गुण के शक्तियों को, खजानों को सब मेरा कहे और स्वराज अधिकारी बन करके संपूर्ण नष्ट मोहा बने। ओम शांति।